हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एक सुपर ट्रिक्स आप सबको सिखाएंगे। अगर आपसे कहा जाए कि आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में शॉर्टकट ट्रिक से टेबल को क्रिएट करना है तो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए आपको क्या है, प्लस साइन अप्लाई करना है, फिर डैश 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 डैश, फिर प्लस साइन लगाएंगे, फिर डैश डैश, फिर प्लस साइन लगाएंगे। यानी जितनी आपको कॉलम की विड्थ चाहिए उतने डैश लगेंगे और फिर प्लस साइन लगेंगे। जैसे ही कंप्लीट ये हो जाएगा, आपको क्या करना है, आपको एंटर को प्रेस कर देना है। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे आपका यहाँ पर कॉलम बनकर तैयार हो जाएंगे। अभी टेबल्स को अगर आपको कंटिन्यू रखना है, टेबल्स को बड़ा बनाना है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर टैब बटन को प्रेस करके रखना है और जब तक टैब बटन को प्रेस करके रखोगे वहाँ तक का टेबल क्रिएट आपका हो जाएगा। तो जहाँ तक आपको टेबल चाहिए वहाँ तक टैब बटन को प्रेस करके रखें और आपके सामने इस तरीके से टेबल बनकर रेडी हो जाएगा। तो गाइस, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक्स के साथ।